नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं spu update यूट्यूब चैनल। दोस्तों, Mumbai की लाइफलाइन कही जाने वाली local train सेवा 15 अगस्त से दोबारा शुरू होने जा रही है। हालांकि वैक्सीन के दोनों डोज लगवा चुके यात्री ही local train सेवा का इस्तेमाल कर सकेंगे। दोस्तों, आपको पास कैसे मिलेगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना होगा, टिकट कैसे दिया जाएगा और कोरोना वैक्सीन की सर्टिफिकेट फर्जी होने पर आप पे क्या कार्रवाई हो सकती है, जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। दोस्तों, बीएमसी ने नई गाइडलाइंस जारी की है। बीएमसी आयुक्त इकबाल सिंह चहल ने जानकारी दी है कि रेलवे पास ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से उपलब्ध होंगे। दोस्तों, बीएमसी के अधिकार क्षेत्र में आने वाले तिरपन उपनगरीय रेलवे स्टेशन पर 11 अगस्त से यानी कि आज से वेरिफिकेशन शुरू हो रहा है। इसमें सेंट्रल लाइन, हार्बर लाइन और वेस्टर्न लाइन शामिल है। दोस्तों, ऑफलाइन वेरिफिकेशन सुविधा Mumbai मेट्रो पुलिस के आसपास के शहरों सहित Mumbai मेट्रोपॉलिटन रीजन के पूरे 109 स्थानीय रेलवे स्टेशन पर उपलब्ध होगी। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ वैक्सीन का दूसरा डोज प्राप्त करने के 14 दिन बाद नागरिक अपने नज़दीकी स्टेशन पर जा सकते हैं। इस दौरान उन्हें साथ में वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की हार्ड कॉपी और फोटो पहचान पत्र साथ रखना होगा। इस बात का खास ध्यान रहे कि जिन नागरिक के पास इनमें से दोनों या एक भी कागजात नहीं है, उन्हें रेलवे प्रशासन स्टेशन पर एंट्री नहीं देगा। दोस्तों, रेलवे स्टेशन पर नागरिक बीएमसी या संबंधित नगर पालिका नगर परिषद की तरफ से लगाई गई हेल्प डेस्क की सहायता ले सकेंगे। ये डेस्क पहले सुबह सात बजे से लेकर दोपहर के तीन बजे तक और दूसरी दोपहर तीन बजे से लेकर रात ग्यारह बजे तक दोनों सत्रों में काम करेंगी। हेल्प डेस्क पर मौजूद स्टाफ दूसरे डोज के वैक्सीन सर्टिफिकेट की कोविन ऐप पर जांच करेगा, साथ ही वे फोटो आईडी की भी जांच करेंगे। सत्यापन पूरा होने के बाद अगर दोनों दस्तावेज सही पाए जाते हैं तो सर्टिफिकेट और आईडी पर स्टाम्प लगा दिया जाएगा। इस स्टाम्प प्राप्त सर्टिफिकेट के टिकट खिड़की पर दिखाना होगा। इसके बाद रेलवे की तरफ से रेलवे मासिक पास जारी किया जाएगा। हालांकि पास के जरिए यात्रा करने की सुविधा 15 अगस्त से शुरू होगी। यात्री इससे पहले सफर नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, Mumbai मेट्रो पुलिस और Mumbai क्षेत्र की आबादी को ध्यान में रखते हुए उपनगरीय रेलवे स्टेशन पर हेल्प डेस्क जितनी ही टिकट खिड़कियां होंगी, नागरिकों से स्टेशन पर भीड़ नहीं लगाने की अपील भी की गई है। अगर कोई नागरिक फर्जी कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट दिखाता है तो उसके खिलाफ महामारी नियंत्रण अधिनियम, आपदा प्रबंधन अधिनियम, भारतीय दंड संहिता के तहत सख्त पुलिस कार्रवाई होगी। फिलहाल दोस्तों, जिन नागरिकों को वैक्सीन का एक भी डोज नहीं लगा है वे उपनगरीय ट्रेनों में यात्रा नहीं कर पाएंगे। Maharashtra के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने घोषणा कर दी है, पूरी तरीके से ही टीकाकरण और दूसरे डोज के बाद चौदह दिन की अवधि पूरी कर चुके यात्री को ही local train में यात्रा कर सकेंगे। तो ये थी दोस्तों Mumbai local train में यात्रा करने को लेकर latest update. Mumbai local train और Maharashtra की सभी ताज़ा खबरें पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले ताज़ा खबरों के बारे में। Thank you.